नमस्कार, Prime Tv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ मंत्रा, जिसमें हर बार हम एक नए सेगमेंट पे बात करते हैं। आज हमारे पास, आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर एस के विश्नोई, जो कि आई स्पेशलिस्ट हैं, जिनसे आज हम मोतियाबिंद पे बात करने वाले हैं। तो आइए सीधे बात करते हैं डॉक्टर एस के विश्नोई जी से, जिन जो आज हमें मोतियाबिंद के बारे में जानकारी देंगे। तो सबसे पहले तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। सर आज हम लोग हमेशा हमारा जो प्रोग्राम है हेल्थ मंत्रा, उस हेल्थ मंत्रा प्रोग्राम में हम आ, हमेशा किसी न किसी एक नए सेगमेंट पे बात करते हैं। आज हम मोतियाबिंद पे आपसे बात करने वाले हैं, तो हम जानना चाहेंगे कि सबसे पहले तो आप हमें ये बताइए कि मोतियाबिंद होता क्या है।
देखिए, मोतियाबिंद को जानने के लिए हमें जो हमारी आँख है उसकी जो संरचना है उसको जानना आवश्यक है। तो जिस प्रकार कैमरा होता है जिससे कि फ़ोटो खींची जाती है, ऐसे ही एक फ़ोटो हमारी आँख के अंदर जो बनती है वो भी आँख हमारी एक कैमरे की भांति काम करती है। जिस तरह कैमरे में एक बीच में ट्रांसपेरेंट लेंस, पारदर्शी लेंस लगा होता है, उसी तरह हमारी आँख के अंदर भी एक पारदर्शी लेंस होता है। और यही लेंस जो उम्र के साथ या किसी और वजह से अगर सफ़ेद हो जाता है या धुंधला हो जाता है तो उससे कम दिखने लगता है और इसी को सफ़ेद मोतियाबिंद या कैटरेक्ट कहते हैं।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये मोतियाबिंद होने का रीज़न क्या होता है, किन कारणों की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है?
देखिए, मोतियाबिंद का मुख्य कारण तो बुढ़ापा है, यानी एजिंग प्रोसेस। जैसे हर आदमी के उम्र के साथ बाल सफ़ेद होने लगते हैं और शरीर में बुढ़ापे के लक्षण आने लगते हैं, उसी तरह ये भी एक बुढ़ापे का ही लक्षण है। जिस तरह आँख, सर के बाल सफ़ेद हो रहे हैं, उसी तरह से जो आँख का पारदर्शी लेंस होता है वो भी सफ़ेद होने लगता है। इसका मुख्य कारण तो बुढ़ापा ही है, लेकिन अन्य भी कारण हैं, जैसे चोट लगने के कारण भी हो सकता है ये, या अत्यधिक किसी दवाइयों का सेवन किया जाए तो उससे भी हो सकता है, या आँख की कई ऐसी बीमारियाँ होती हैं कि जिनके अंदर मोतियाबिंद हो जाता है। तो ये सब मुख्य कारण हैं जिनकी वजह से मोतियाबिंद होता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये जैसे आपने आपने एक बोला कि मोतियाबिंद जो है वो एक बुढ़ापे का कारण है, तो क्या इसकी पर्टिकुलर जो ओल्ड एज के हैं उन्हीं को ही मोतियाबिंद का प्रॉब्लम होता है या कुछ और मतलब और एज ग्रुप के लोगों को भी ऐसा हो सकता है कि जो यंग यंगस्टर्स हैं उनमें भी ऐसा कुछ देखने को मिलता है कभी?
हम्म, जी। मोतियाबिंद किसी भी उम्र में हो सकता है, बच्चों तक को मोतियाबिंद हो सकता है, लेकिन सामान्यतः क्योंकि बुढ़ापे का लक्षण है इसलिए ज़्यादातर ये 50 या 60 साल के बाद ही होता है। लेकिन और कारण अगर कुछ हैं, जैसे डायबिटीज़ की बीमारी अगर किसी को है तो उनको कम उम्र में मोतियाबिंद हो जाता है। या जिनका काम इस तरह का है, पेशा इस तरह का है कि वो धूप में काम करते हैं या बहुत तेज़ जहाँ पर गर्मी रहती है, जैसे फर्नेस है या जो चूड़ी बनाने का काम करते हैं जहाँ पर बहुत तेज़ भट्टी की आग रहती है, गर्मी ज़्यादा जो लोग फेस करते हैं, तो उन लोगों को भी कम उम्र में मोतियाबिंद हो सकता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये चीज़ है कि अगर हमें टाइम रहते, समय रहते अगर हमें लक्षण पता चल जाएंगे कि मोतियाबिंद के क्या लक्षण होते हैं तो उनका ट्रीटमेंट, तो कौन से वो लक्षण होते हैं जिनसे आदमी आसानी से जज कर पाए कि ये मोतियाबिंद का लक्षण है?
जी। देखिए, मोतियाबिंद में जो रोशनी कम होती है, दिखाई देना कम होता है, वो बहुत धीरे धीरे कम होता है। ऐसा नहीं है कि एक दिन में ही रोशनी ख़त्म हो जाती हो, धीरे धीरे रोशनी कम होती रहती है। और उसमें ज़्यादातर ऐसा होता है कि जैसे 50-60 साल की उम्र के करीब आते हैं तो रोशनी कम हो रही है धीरे धीरे, तो चश्मा चेक कराने जाते हैं, तो शुरू में चश्मे से निगाह बढ़ जाती है, फिर धीरे धीरे नंबर बदलता रहता है और एक स्थिति वो आती है कि जब चश्मे से भी निगाह नहीं बढ़ पाती है तब फिर दिक्कत ज़्यादा होती है। इसमें ज़्यादातर ये देखा जाता है कि शुरू में जो दूर की निगाह है वो कमज़ोर होती है और धीरे धीरे पास की निगाह जो है वो अच्छी होने लगती है। तो ऐसा भी ये सफ़ेद मोतियाबिंद में देखा जाता है।
जी। अच्छा, आपने अभी आप जैसे बोल रहे हैं सफ़ेद मोतियाबिंद, क्या मोतियाबिंद के भी कुछ वैरायटीज़ होती हैं, कुछ टाइप्स होते हैं कि या सिर्फ एक ही वैरायटी की, मतलब एक ही टाइप का मोतियाबिंद होता है, जैसे वाइट बोल रहे हैं आप, तो कितने तरीके की होती है?
जी। मोतियाबिंद जो है वो जो शब्द हम लोग प्रयोग करते हैं वो वैसे सफ़ेद मोतियाबिंद या कैटरेक्ट के लिए ही प्रयोग करते हैं, लेकिन प्रायः एक शब्द काला मोतिया यूज़ किया जाता है, जो कि जिसे समलवाई या ग्लोकोमा भी कहते हैं। तो जैसा मैंने बताया कि मोतियाबिंद जो सफ़ेद मोतियाबिंद या कैटरेक्ट है वो तो बुढ़ापे का लक्षण है, वो कोई बीमारी नहीं है। जैसे सर के बाल सफ़ेद होते हैं ऐसे मोतियाबिंद सफ़ेद होता है। लेकिन जो काला मोतिया या ग्लोकोमा है, समलवाई जिसे कहते हैं, वो एक गंभीर बीमारी है, वो बुढ़ापे का लक्षण नहीं है। और वो बीमारी ऐसी है कि वो धीरे धीरे जब बढ़ती रहती है तो उसमें रोशनी परमानेंट चली जाती है। जो रोशनी का या निगाह का लॉस होता है वो परमानेंट लॉस हो जाता है, फिर वो बढ़ नहीं पाता है, तो वो गंभीर बीमारी है। दोनों बीमारी अलग हैं और उनको समझना आवश्यक है। और अगर किसी भी मरीज़ को कम दिखाई दे रहा है तो नेत्र विशेषज्ञ से जांच कराने के बाद ही ये पता लग पाता है कि सफ़ेद मोतियाबिंद है या काला मोतिया है।
अगर दोनों को डिफरेंस किया जाए, मतलब यहाँ काला और वाइट कैसे जज करते हैं, उसके लिए क्या पर्टिकुलर टेस्ट होते हैं जिससे मालूम चलता है कि ये काला मोतियाबिंद है या सफ़ेद मोतियाबिंद?
हम्म। सफ़ेद मोतियाबिंद तो ये डिफरेंस जो है वो नेत्र सर्जन ही देख के बता सकते हैं। आम आदमी जो है वो उसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं पता कर सकता है, लेकिन फिर भी जैसा मैंने बताया सफ़ेद मोतियाबिंद में धीरे धीरे रोशनी कम होती है और कोई दर्द नहीं होता है किसी तरह का। वहीं काला मोतियाबिंद जो होता है उसमें रोशनी एकदम से भी कम हो सकती है और उसमें अक्सर आंखों में दर्द भी होता है। तो ये मुख्य फ़र्क है दोनों में, लेकिन जो भी उसमें अंतर है वो नेत्र सर्जन से जांच कराने के बाद ही पता लग पाएगा।
अच्छा डॉक्टर साहब, अगर हम चाहें कि जैसे मोतियाबिंद जिन लोगों को, जो भी पेशेंट है जिनको मोतियाबिंद हो गया है और जो लोग जिनको ऑपरेशन कराना है, उससे पहले कोई पर्टिकुलर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पे ध्यान देने वाली बातें होती हैं, किस कि, किन बातों का ध्यान देना चाहिए?
जी। कि मोतियाबिंद का ऑपरेशन की जैसे आपने बात करी तो मोतियाबिंद का इलाज तो ऑपरेशन ही है, और अगर चश्मे से निगाह नहीं बढ़ पाती है तभी ऑपरेशन किया जाता है, या चश्मे के बाद भी जो भी आदमी का रोज़मर्रा का काम है या जो उसका पेशा है उसको करने में दिक्कत आ रही है तब ऑपरेशन किया जाता है। तो पहले तो चश्मे की जांच करानी चाहिए। अगर चश्मे से निगाह बढ़ रही है तो चश्मा लगाया जाता है और उसके बाद भी अगर निगाह नहीं बढ़ रही है तभी ऑपरेशन किया जाता है। और जहाँ तक जांच की बात है तो ऑपरेशन से पहले ये देखना ज़रूरी होता है कि शुगर की बीमारी तो नहीं, डायबिटीज़ तो नहीं है पेशेंट को, और ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है कि नहीं रहता है। यही दो मुख्य जांचें हैं जो कि आवश्यक हैं कराना।
जी। डॉक्टर साहब, क्या हमें जो मोतियाबिंद है, जैसे मोतियाबिंद के समय जो जो लोग सरवाइव कर रहे हैं मोतियाबिंद से, तो उनमें कोई खान पान का भी कोई खास ख्याल रखा जाता है कि ये पर्टिकुलर ये डाइट उन पर्सन्स को लेनी चाहिए, और जैसे जो मोतियाबिंद से सरवाइव कर रहे हैं और जो मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद, तो उस पर कोई पर्टिकुलर डाइट फॉलो की जाती है क्या?
जी। हमारे शरीर को हमेशा ही एक संतुलित आहार की आवश्यकता रहती है। जैसा मैंने बताया कि ये उम्र के साथ होता है और बुढ़ापे का लक्षण है। अगर हमारा खान पान अच्छा होगा, हमारा आहार अच्छा होगा, हम पौष्टिक आहार ले रहे हैं, हमारे खाने में हम फल सब्जियां ज़्यादा खा रहे हैं और ऐसी चीज़ों का, सब्जियों का सेवन कर रहे हैं जिसमें विटामिन ए अच्छी मात्रा में है, दूध ले रहे हैं, हरी सब्जियां ले रहे हैं, फल खा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा और हमें बुढ़ापे के लक्षण भी देर से आएंगे, तो मोतियाबिंद भी हमें देर से होगा। तो खाने पीने का तो हमेशा ही एक महत्व है शरीर के लिए और हमेशा ही रहेगा।
और ऑपरेशन के बाद भी उसका महत्व वैसे ही बना रहता है। पौष्टिक आहार की तो हमें हमेशा ही आवश्यकता है।
अगर हम इनकी रोकथाम की बात करें, अगर हम प्रायर ही कुछ प्रिकॉशंस लेके चलें जिससे मोतियाबिंद ना हो पाए, क्योंकि आपने सफ़ेद मोतियाबिंद के लिए तो बताया है कि एक वो बुढ़ापे का एक सिम्टम है, लेकिन जो आपने ब्लैक मोतियाबिंद की बात करी है उसके लिए, उसकी रोकथाम के लिए हम पहले क्या प्रिकॉशंस हमको लेने चाहिए जिसकी वजह से हम उस ब्लैक मोतियाबिंद से बच सकें?
हम्म। हम्म। जी जी। देखिए, काला मोतियाबिंद या ग्लोकोमा की जो बीमारी है उसके लिए सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि हमारे परिवार में किसी को ग्लोकोमा तो नहीं रहा है, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है कि फैमिली में चलती है अक्सर। अगर माँ बाप को या घर में किसी बड़े को ग्लोकोमा रहा है तो 35-40 साल की उम्र के बाद जाके नेत्र सर्जन से जांच करानी चाहिए। और अक्सर ये बीमारी शुरू के स्टेज में नहीं पता लग पाती है और कई बार लोग ये धोखे में रहते हैं कि ये सफ़ेद मोतियाबिंद है, जबकि वो काला मोतियाबिंद होता है और उसमें जो भी फ़र्क है वो नेत्र सर्जन जांच के द्वारा ही बता सकता है। इसके अलावा अगर किसी को शाम के समय में एकदम से धुंधला दिखाई देने लगता है या किसी बल्ब के चारों तरफ इंद्रधनुष जैसे रंगीन गोले नज़र आते हैं कई रंगों के, या एकदम से शाम के समय आंखों में भारीपन या थकान होने लगता है, या तेज़ रोशनी से एकदम अंधेरे कमरे में जा रहे हैं तो एकदम से समय लगता है देखने में थोड़ा ज़्यादा, जिसे डार्क एडेप्टेशन कहते हैं, तो अगर इस तरह की कमी महसूस हो रही है तो ये काला मोतियाबिंद के लक्षण हो सकते हैं और ऐसा है तो तुरंत नेत्र सर्जन से जांच करानी चाहिए।
अगर हम इनके उपचार की बात करें तो किस तरीके के उपचार, किस तरीके के ट्रीटमेंट इसके लिए किए जाते हैं?
सफ़ेद मोतियाबिंद का उपचार सिर्फ एक ही है, वो है ऑपरेशन, जो कि हम ऐसा मैंने बताया कि लेंस आंख के अंदर जो लगा हुआ है वो सफ़ेद हो जाता है, तो उस लेंस को जो सफ़ेद हो गया है उसको हटा दिया जाता है, उसकी जगह एक artificial lens जिसको इंट्राओकुलर लेंस कहते हैं वो उसकी जगह उसमें इम्प्लांट कर दिया जाता है, तो रोशनी पूरी वापस आ जाती है।
जी। तो तो डॉक्टर साहब मतलब बिना सर्जरी के कोई मतलब जिनको सर्जरी नहीं करानी है, जो नहीं चाहते हैं कि हम सर्जरी ना करें, तो उसके लिए कोई पर्टिकुलर कोई मेडिसिन या कोई सेकंड ऑप्शन कुछ ऐसा रहता है कि उससे?
यही इसका उपचार है। सफ़ेद मोतियाबिंद का कोई भी ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है सिवाय सर्जरी के।
जी।
और वैसे मैं ये बता दूं कि बाज़ार में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह की दवाइयों को क्लेम करते हैं कि इसको डाल लीजिए, अलग-अलग फैंसी नामों से कई दवाइयाँ बाज़ार में बिकती हैं जिनको काफ़ी लोग प्रयोग भी करते हैं और वो ये दावा भी करते हैं कि इससे मोतियाबिंद ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो सब भ्रम है उनका और ऐसी कोई दवा नहीं है जिससे कि सफ़ेद मोतियाबिंद ख़त्म हो जाए।
जी।
या वापस सही हो जाए। ऐसे समझ लीजिए कि जैसे आपके सर के बाल अगर सफ़ेद हो गए हैं एक बार, तो कोई भी आप तेल लगा लीजिए वो जड़ से काला नहीं हो सकता। यानी जो बुढ़ापे का लक्षण है, जो एक बार चीज़ पक गई वो फिर कच्ची नहीं हो सकती। कुदरत कुदरत का है वो काम है। तो इसी तरह सफ़ेद मोतियाबिंद है, जो एक बार सफ़ेद हो गया वो फिर ऑपरेशन के ज़रिए तो हटा के बदला जा सकता है, लेकिन किसी दवा से उसको वापस उसी अवस्था में नहीं लाया जा सकता कि वो वापस से कच्चा हो जाए। तो इसलिए इस भ्रम में कि इस दवाई से हमारा मोतियाबिंद सही हो जाएगा, ऐसा नहीं करना चाहिए और ऑपरेशन ही इसका एकमात्र उपचार है और ऑपरेशन ही कराना चाहिए।
डॉक्टर, इनकी भी कोई स्टेज होती है मोतियाबिंद की, कि जैसे हर बीमारी की स्टेज होती है कि first stage, second stage and third, तो ऐसी इनकी भी स्टेजेस होती होंगी और उस स्टेज पे मतलब किस स्टेज पे हमें ये ऑपरेशन करा लेना चाहिए?
जहाँ तक इस बात का सवाल है कि, कि कब ऑपरेशन कराना चाहिए, तो ये इस पर निर्भर करता है कि जो भी मरीज़ है जिसको मोतियाबिंद है उसको अपना रोज़मर्रा का काम करने में कितनी दिक्कत आ रही है। जैसे कोई ऐसा आदमी है जिसका फाइन काम है, उसको बारीक देखना है, महीन काम करना है, तो उसको बहुत शुरुआती स्टेज में ही ऑपरेशन करा लेना चाहिए क्योंकि उसका वर्क सफ़र कर रहा है। और अगर कोई बहुत बुज़ुर्ग आदमी है, उसको खाली घर में बैठे रहना है, कोई ज़्यादा काम नहीं है, तो जब तक उसका काम चल रहा है, जब तक उसको अपना रास्ता चलने फिरने भर का नज़र आ रहा है, सामने जो आदमी लोग खड़े हैं उनका चेहरा समझ में आ रहा है, या अपना जो भी खाना पीना खाना है या जो भी चलना फिरना है उसको करने भर का नज़र आ रहा है, तो वो वेट भी कर सकते हैं ऑपरेशन का। लेकिन बहुत ज़्यादा समय तक ऑपरेशन को टालना अच्छा नहीं रहता है और जैसे ही दिक्कत महसूस हो, अपना काम करने में परेशानी होने लगे, तो तुरंत ऑपरेशन करा लेना चाहिए।
तो डॉक्टर साहब, ये जो आपने इसमें बताया कि जो डॉक जो भी ऑपरेशन होता है उसमें एक उपाय है सिर्फ लेंस लगाना, जो आर्टिफिशियली लेंस लगा दिए जाते हैं, तो उसमें कौन सा लेंस लगाना है इसके लिए मतलब किस तरीके से डिसाइड किया जाता है कि कौन सा लेंस लगाना है? वो कॉस्ट पे निर्भर करता है या पर्सन की बॉडी पे निर्भर करता है?
देखिए, दो तीन तरह के लेंस आते हैं जो इसमें लगते हैं। एक तो मोनोफोकल लेंसेज होते हैं जिनकी एक ही पावर होती है। अगर वो लगाए जाते हैं तो या तो ऑपरेशन के बाद दूर का साफ दिखेगा या पास का साफ दिखेगा, यानी कि एक चश्मा ऑपरेशन के बाद लगाना पड़ेगा, चाहे वो दूर का हो चाहे पास का हो। ज़्यादातर ये कोशिश की जाती है कि दूर में बिना चश्मे के ही दिख जाए और पास में चश्मा लगा के दिख जाए। उसके अलावा एक मल्टीफोकल लेंसेज आते हैं जिसमें दूर और पास दोनों का ही साफ दिखता है और कोई चश्मा लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ये लेंसेज मोस्टली कॉस्टली होते हैं और हर आदमी उनको अफोर्ड नहीं कर पाता है। और जिन लोगों का इस तरह का काम है कि ऑफिस का वर्क है या बार-बार दूर का और पास का देखने का काम है, तो वो उन लोगों के लिए ये मल्टीफोकल लेंसेज सूटेबल रहते हैं।
डॉक्टर साहब, आपने अभी उसके लिए बात किया कि ये जो लेंसेज हैं सब अलग अलग वैरायटीज़ के होते हैं, जिसमें एक मल्टी वाला आपने जो बोला है और वो एक्सपेंसेस तकरीबन कितना एक्सपेंस आ जाता है इसमें एक ऑपरेशन में?
देखिए, सरकारी अस्पतालों में तो ये फ्री में होते हैं, लेकिन प्राइवेट में जिस तरह की टेक्निक से ये ऑपरेशन किया जा रहा है उस हिसाब से हर हॉस्पिटल के रेट अब अलग-अलग होते हैं। और इसमें ये कह पाना कि कौन कितने में ऑपरेशन कर पाएगा, ये तो उसके पास जो भी वो सुविधाएँ दे रहा है अस्पताल में या जिस विधि से वो ऑपरेशन कर रहा है उस पर भी निर्भर करता है। और आईओएल की जो मटेरियल आते हैं और उनकी कॉस्ट है वो भी काफ़ी अलग-अलग हैं। उनके जो बनावट है और जो नए तरीके के नए आईओएल आते हैं मार्केट में वो महंगे भी होते हैं। तो वो तो जो भी ऑपरेशन कराने जा रहा है उसके पैकेज वहाँ पर रहते हैं, वो अपने हिसाब से उसको समझ के करा सकता है ऑपरेशन। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा महंगा ऑपरेशन कराने से बहुत अच्छा ही दिखेगा, ऐसा आवश्यक नहीं है और ज़रूरी नहीं है।
डॉक्टर साहब, एक ऑपरेशन में कितना समय लगता है? जो ऑपरेशन किए जाते हैं तो कितना टाइम पीरियड में एक ऑपरेशन ऑपरेट हो जाता है?
ऑपरेशन में अमूमन जो भी ऑपरेशन होते हैं मोतियाबिंद के सात से पंद्रह मिनट का समय लगता है अमूमन। और ये इस पर भी निर्भर करता है किस विधि से ऑपरेशन हो रहा है और सर्जन जो है वो कितना ट्रेंड है और कितना उसको एक्सपीरियंस है। बहुत सर्जन है बहुत फास्ट सर्जरी करते हैं, लेकिन अमूमन सात आठ मिनट से पंद्रह मिनट के अंदर सर्जरी हो जाती है।
अच्छा, और अगर ये है जिन पर्सन का जिनका ऑपरेशन होता है उस पर्सन को जिस आँख का ऑपरेशन हुआ है उसको नॉर्मल होने में कितना वक्त लगता है, कितने टाइम पीरियड तक मतलब वो प्रॉपर देख पाए और काम कर पाएगा?
देखिए, जिस विधि से आजकल ऑपरेशन हो रहा है उसमें अगले ही दिन से वो अपना सारा काम कर सकता है। और कुछ तो ऐसे भी हैं कि जो अभी लेटेस्ट जो विधि चल रही है उसमें तो पट्टी भी नहीं बांधते हैं और न ही कोई इंजेक्शन लगाते हैं, तो उसमें ऑपरेशन करने के तुरंत बाद ही आदमी देखता है और चला जाता है देख के। तो उसमें कोई ऐसा नहीं है कि उसमें कुछ समय लगता हो देखने में। कुछ लोग जिनको कि कुछ और बीमारियां भी हैं या आँख में किसी और प्रकार की कमी है तो उनको थोड़ा समय लग सकता है रिकवरी में।
मतलब ये पर्सन टू पर्सन के बॉडी पे फ़र्क पड़ता
हाँ, किस तरह की आँख है, क्या और बीमारियां हैं, आँख में कोई और कमी तो नहीं है, उसका पर्दे में कोई कमी तो नहीं है, पुतली कमज़ोर तो नहीं है पहले से, या कोई और बीमारी तो नहीं है साथ में, या ऑपरेशन में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, या पहले से क्या आँख की स्थिति पर्दे की रही है, इन सब चीज़ों पर भी निर्भर करता है रिज़ल्ट आँख के ऑपरेशन का।
डॉक्टर, अगर हम बात करते हैं जैसे सर्जरी हो रही है और सर्जरी के क्या कोई साइड इफ़ेक्ट भी कभी आए हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट भी रहते हैं, रेयर कोई केस हो जिसमें?
देखिए, मोतियाबिंद बहुत ही सेफ सर्जरी है और बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट इसके रहते हैं और इसका कॉम्प्लिकेशन रेट बहुत ही कम है और ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट इसमें ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता है। साइड इफ़ेक्ट या कॉम्प्लिकेशन उन्हीं लोगों के होते हैं जिनकी आँख में पहले से ही कोई कमी मौजूद होती है।
अच्छा डॉक्टर, लोग ये भी कहा जाता है, अधिकतर ये सुनने में आता है कि जो जिनको भी अपने आँखों का ऑपरेशन कराना है तो उसमें अधिकतर डॉक्टर ये क्यों सजेस्ट करते हैं कि पहले आप एक आँख का ऑपरेशन कराइए, देन फिर वो नॉर्मल होने के बाद सेकंड का ऑपरेशन कराइए, ये क्यों कहा जाता है अधिकतर?
एक आँख का ऑपरेशन अगर मान लीजिए दोनों ही आँख का ऑपरेशन करने के लिए तैयार है, मान लीजिए किसी को ऐसा है कि दोनों ही आँख में ऑपरेशन होने के लिए एडवाइस किया गया है, तो ज़्यादा अच्छा ये रहता है कि पहले एक आँख का ऑपरेशन करा लिया जाए, उसका रिज़ल्ट देख लिया जाए, उसके बाद सेकंड आई को ऑपरेट किया जाए। लेकिन आजकल जो कई सेंटर्स हैं, जो काफ़ी एडवांस सेंटर्स हैं, वो एक ही बार में ही दोनों आँख का ऑपरेशन भी कर रहे हैं। लेकिन सेफ़ यही रहता है कि पहले एक आँख का ऑपरेशन करा लीजिए और उसके हफ्ते भर बाद दूसरी आँख का ऑपरेशन करा लीजिए, वो ज़्यादा सेफ़ रहता है।
डॉक्टर, इससे ये नहीं होता कि जैसे पहले एक आँख का किया है फिर दूसरा किया है, अगर उसमें थोड़ा सा भी जो भी आप उसमें जो भी आप यूज़ करते हैं, इन केस की जो पहले आँख में यूज़ किया है तो इतना याद रख पाना, उसमें थोड़ा सा चेंज होने के चांसेस रहते होंगे।
नहीं, वो यू, क्या चीज़ यूज़ की है उसमें तो जो भी आँख के अंदर लेंस लगता है उसकी पावर जो है वो पहले से कैलकुलेट करी जाती है कि इस आँख में किस पावर का लेंस लगेगा। जैसे आप चश्मा बनवाने जाती हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि दोनों आँख का चश्मे का नंबर एक ही हो, दोनों आँख का चश्मे का नंबर अलग अलग चेक हो सकता है, होता है और हो सकता है राइट आई में कोई पावर हो, लेफ्ट आई में कोई पावर हो। तो ऐसे ही जो आँख के अंदर इंट्राओकुलर लेंस लगता है इसकी भी पावर पहले कैलकुलेट की जाती है कि राइट आई में कौन से पावर का लेंस लगेगा आँख के अंदर और लेफ्ट में कौन सा लगेगा, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
अच्छा डॉक्टर, ये जो हम एक एक करके वन बाय वन जिन जो आँखों का ऑपरेशन करते हैं उसमें एक पहली आँख के ऑपरेशन से दूसरे मतलब कितना टाइम पीरियड बाद आप दूसरे आँख का ऑपरेशन करते हैं?
मैं तो एक हफ्ते बाद ही करता हूँ ऑपरेशन दूसरी आँख का। और जैसा मैंने बताया कई लोग जो एडवांस सेंटर्स हैं जिन वो सेम डे भी कर रहे हैं आजकल लोग सर्जरी, कि दोनों आँख का एक साथ ही ऑपरेशन कर देते हैं। लेकिन सेफ यही रहता है कि कुछ समय बाद किया जाए, पाँच छः दिन या एक हफ्ते बाद किया जाए तो अच्छा रहता है।
डॉक्टर, और ये है कि कई बार ऐसा होता है कि इस आँख के ऑपरेशन के टाइम पे वेदर को भी ध्यान में रख के किया जाता है। कई डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आँख के जो ऑपरेशन हैं वो थोड़े ठंडी के टाइम पे करना चाहिए, जो वेदर थोड़ा सा अच्छा है। तो उसका क्या रीज़न है कि जो वेदर को ध्यान में रख के बोला जाता है कि अभी गर्मी का टाइम है, अभी आप नहीं करिए और ठंडी के टाइम पे आप करवाइए, तो उसका क्या रीज़न है?
देखिए, ये जो मौसम का लोगों के अंदर एक दिमाग में एक जो बहम बैठा हुआ है उसकी वजह यह है कि जो पहले का समय हुआ करता था जब सुविधाएँ बहुत कम थी आँख के ऑपरेशन की और कैंप्स में ही मोतियाबिंद के ऑपरेशन हुआ करते थे, तो जिस तरह का हमारे देश में मौसम रहता है गर्मी और बरसात में, क्योंकि कैंप लग नहीं सकते थे, मौसम अच्छा नहीं होता है उस समय, तो जाड़ों में ही कैंप लगा करते थे। तो लोगों के दिमाग में एक ये बैठ गया है कि ऑपरेशन जो है वो जाड़े में ही कराना चाहिए। ऐसा नहीं है। अब तो जिस विधि से ऑपरेशन होता है सब हॉस्पिटल बेस्ड सर्जरी होती है, अब कैंप में तो कोई सर्जरी होती नहीं है। और जो टेक्निक है वो भी इतनी एडवांस है कि कोई टाँका भी नहीं लगाया जाता है, तो उसमें मौसम का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पूरे बारह महीने वैसे ही ऑपरेशन होते रहते हैं, पूरी गर्मी, पूरी बरसात, पूरे जाड़े, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है मौसम से। और वो लोगों का बहम है कि जाड़े में कराना चाहिए, ऐसा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है।
नहीं डॉक्टर बोलते हैं ना कि जैसे आप अगर गर्मी में कराते हैं तो आँखों में एचिंग होती है, बड़ी परेशानी होती है, पानी बनना, ऐसा।
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। वो वो सोचना है आदमी का, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम तो कितने साल से बारह महीने ऑपरेशन करते हैं और गर्मियों में भी अच्छे गिनती में ऑपरेशन होते हैं, किसी को मौसम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो लोगों का बहम है कि मौसम से फ़र्क पड़ेगा, ऐसा होता नहीं है।
डॉक्टर अगर हमने जैसे ऑपरेशन कराया है तो सर्जरी के बाद क्या कोई ख़ास सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है या नॉर्मल जैसे आदमी पर्सन जैसे पहले आ, अपना जीवन मतलब जो अपनी लाइफस्टाइल जैसे रह रहे हैं उसी तरीके से रहते हैं?
नहीं, सावधानी तो देखिए, सावधानी का तो हर जगह एक बहुत ही इम्पोर्टेंस है और सावधानी तो रखनी ही चाहिए। अगर ऑपरेशन कराया है तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो भी दवा आपको सजेस्ट की गई है डॉक्टर के द्वारा जिसने ऑपरेशन किया है, उसको नियम से डालिए, उसको जिस तरह से बताया है डालने का उसका तरीका क्या है और कितने समय तक डालनी है, कितनी बार डालनी है, ये बहुत ज़रूरी है। कई लोग नहीं समझते हैं और जल्दी दवा बंद कर देते हैं तो भी दिक्कत आ जाती है। दूसरी चीज़, दवा डालने में भी सफाई रखनी चाहिए, हमेशा साबुन से हाथ धो के दवा डालनी चाहिए, गंदे कपड़े या गंदे रुमाल से ऐसे आँख को पोंछना नहीं चाहिए। और आँख को भी अपना चोट से या धूल मिट्टी से बचाना चाहिए। अब हम लोगों के देश में मौसम आप देखती हैं कैसा रहता है, सड़कों पे भी प्रदूषण अक्सर रहता है, तो अगर ऑपरेशन कराया है तो ख़ास तौर से हमें धूल मिट्टी, धुआं धूप से आँखों को बचाना चाहिए और एकदम से बहुत तेज़ छींटे मार के भी आँख को नहीं धोना चाहिए। और बाकी जो भी सावधानियाँ नेत्र सर्जन ने बताई हैं उनको कड़ाई से उनका पालन करना चाहिए।
डॉक्टर क्या हमने जो ये ऑपरेशन कराया है, जो लेंस हमारे लग चुके हैं, वैसे तो आपने भी कहा था कि चश्मे की ज़रूरत, क्या उसके बाद चश्मे की ज़रूरत पड़ती है?
ज़्यादातर लोगों को चश्मे की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हंड्रेड परसेंट ऐसा हो नहीं पाता है कि बिल्कुल ऐसे ऑपरेट हो जाए कि कोई भी पावर ना लगे।
ऐसा बहुत कम लोगों में हो पाता है और ज़्यादातर जो मोनोफोकल लेंसेज जो प्रयोग होते हैं उनमें एक चश्मा तो लगाना ही पड़ता है। ऐसा नहीं है कि दूर और पास दोनों बिना चश्मे के ही पूरा अच्छा दिख जाए, ऐसा बहुत कम लोगों में हो पाता है। लेकिन चश्मा लगाने से कोई दिक्कत नहीं है, मेन मकसद होता है कि अच्छा दिखना चाहिए। आदमी पहले भी चश्मा ही लगा रहा होता है, ऑपरेशन से पहले भी तो दूर का या पास का चश्मा हर आदमी लगाता ही है। तो अगर ऑपरेशन के बाद भी थोड़ा बहुत नंबर लगा लिया तो उससे कोई ऐसी बड़ा इशू नहीं है। मेन चीज़ है कि अच्छा दिख रहा है तो सब अच्छी बात है।
जी डॉक्टर, हम आपसे बात कर रहे हैं तो ऑपरेशन की बात हो रही है, मेडिसिन की बात हो रही है, तो मेडिसिन में जहाँ तक है आप एलोपैथिक के हम बात कर रहे हैं, अगर हम वहीं बात करें आयुर्वेदा की, तो क्या आयुर्वेदा के थ्रू भी हम क्या मोतियाबिंद से निजात पा सकते हैं क्या?
देखिए, मेरी जानकारी में जैसा मैंने बताया कि कोई भी दवा मोतियाबिंद की नहीं होती है, क्योंकि ये बुढ़ापे का लक्षण है। जैसा मैंने अभी आपको एक एग्जाम्पल दिया कि अगर सर का बाल सफ़ेद हो गया है तो किसी भी, चाहे वो आयुर्वेदिक दवा हो चाहे किसी भी पैथी की दवा हो, वो जड़ से काला दोबारा नहीं हो सकता है। जो फल पक गया वो फिर कच्चा नहीं हो सकता। ये कुदरत का नियम है। और ये सोचना कि किसी दवा से मोतियाबिंद जो है वो साफ़ हो जाएगा, ऐसा मेरे हिसाब से संभव नहीं है। और इस भ्रम में कि ये मोतियाबिंद हट जाएगा, कई लोग गलत दवाइयों का भी इस्तेमाल कर लेते हैं, जैसे स्टेरॉयड वाली जो दवाइयाँ होती हैं वो इस्तेमाल कर लेते हैं, तो उससे फिर और जल्दी उनके मोतियाबिंद हो जाता है। और इस तरह की जो स्टेरॉयड वाली दवाइयाँ अगर हम लोग प्रयोग करते हैं तो उससे काला मोतियाबिंद होने का भी डर रहता है। तो कभी भी मोतियाबिंद के लिए मेरी राय है कि कोई दवा आँख में नहीं डालनी चाहिए। इसका सिर्फ ऑपरेशन ही उपचार है। शुरू की स्टेज में चश्मा लगाएं, चश्मे से भी अगर काम न चले तो फिर ऑपरेशन ही करा लें। बहुत सारे मरीज ऐसे आते हैं जो अलग-अलग नामों से, और बड़े अच्छे-अच्छे नाम होते हैं उन दवाइयों के, उनको डालते रहते हैं, उनको और बीमारियां उन दवाइयों के डालने से हो जाती है और मोतियाबिंद तो सही हो नहीं सकता उससे। तो मेरा सुझाव यही है कि किसी प्रकार की कोई भी दवा का इस्तेमाल न करें।
डॉक्टर, अगर हम अपने आँखों का ख्याल रखने की बात करें, जिनको कोई भी दिक्कत नहीं है, जैसे आम हम लोग हैं, किसी भी तरीके की परेशानी नहीं है, उस टाइम पे हमें आँखों का ध्यान रखने के लिए क्या चीज़ घर में इस्तेमाल करनी चाहिए, क्या करना चाहिए? क्या डेली हमें कोई आई ड्रॉप ऐसा कुछ डालना चाहिए नॉर्मल पर्सन को?
देखिए, आँख में कोई बीमारी न हो उसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि आँख में कुछ न डालें। कई लोग काजल सुरमे का प्रयोग करते रहते हैं इस भ्रम में कि काजल लगाने से या सुरमा लगाने से हमारी आंखें अच्छी हो जाएंगी, वो उनका वहम है, उससे कुछ नहीं होता है और आँख में इन्फेक्शन ही लगता है।
और आँख को अगर आपको अच्छा लग रखना है तो कुछ भी मत डालिए उसमें, आँख अपने आप कुदरती ही साफ़ रहती है। किसी प्रकार की कोई भी दवा अगर डालनी है तो नेत्र सर्जन की सलाह के बाद ही डालिए और उतनी अवधि के लिए डालिए जितना आपको बताया गया है। लंबे समय तक कोई भी दवा आँख में डालना वो नुकसान कर सकती है, आँख में ड्राइनेस कर सकती है, काला मोतियाबिंद पैदा कर सकती है और अच्छा नहीं रहता है लंबे समय तक कोई भी दवा आँख में डालते रहना, जब तक कि वो नेत्र सर्जन के द्वारा बताई न गई हो। इसके अलावा खान पान का तो हमारे शरीर में महत्व है ही। अगर अच्छा खाए पिएंगे, जैसे बच्चे हैं उनका पौष्टिक आहार देंगे, उनको खाने में हरी सब्जियां हैं, फल हैं, आम है, पपीता है, गाजर है, ये सब चीज़ें आँखों को ताकत देती हैं, विटामिन ए इनके अंदर होता है। तो अगर इन सब चीज़ों का सेवन करेंगे तो आंखें हमारी स्वस्थ रहेंगी और मोतियाबिंद भी देर से होगा।
सर, आपने जैसे अभी बताया वो कि कुछ लोग सुरमा लगाने की बात करते हैं कि उससे आंखें स्वस्थ रहती हैं। सर, एक और ऐसी ही नुस्खा है जिसमें दादी नानी कहती हैं कि आंख में जैसे कभी कुछ हो तो गुलाब जल डालने की एक बड़ी प्रथा है, तो क्या वो आ, वो भी अफेक्ट करता है या
नहीं? बिल्कुल नहीं, मैं सुझाव नहीं दूंगा किसी को गुलाब जल डालने का, क्योंकि एक तो मैं कह नहीं सकता गुलाब जल डालने से वास्तव में फ़ायदा होता है कि नहीं होता है, लेकिन मुझे इतना ज़रूर मालूम है कि कोई असली गुलाब जल आजकल मार्केट में उपलब्ध नहीं है। सब आर्टिफिशियल गुलाब जल आजकल मिलते हैं और अगर असली गुलाब जल है भी तो वो अगर उस पर ये लिखा हुआ है शीशी पे कि ये आँख में डालने के लिए बनाया गया है गुलाब जल, तभी उसको आँख में डालें। ज़्यादातर जो गुलाब जल डाल बनाए जाते हैं वो खुशबू के लिए बनाए जाते हैं, या तो वो एडिबल होते हैं, मतलब खाने की चीज़ों में डालने के लिए बनाए जाते हैं, या फिर रूम फ्रेशनर या परफ्यूम या इत्र के लिए बनाए जाते हैं। कहने का मकसद ये है कि उनको जो बनाया जाता है वो आँख में डालने के मतलब से नहीं बनाए जाते वो गुलाब जल। तो जो भी केमिकल या जो भी चीज़ है वो अगर आँख में डालने के लिए नहीं बनाई गई है तो उसको ज़बरदस्ती आँख में डालना नुकसान कर सकता है। इसलिए मेरी राय में आँख में कोई भी चीज़ मत डालिए आप, जब तक कि वो नेत्र सर्जन से सलाह लिए बगैर ना डालिए।
सर, आखिरी सवाल आपसे ये है कि अभी जैसे कोरोना है, जो कोविड चल रहा है, उससे भी क्या आँखों में ए, कुछ प्रभाव रहा है और उस उससे बचने के लिए कैसे क्या किया जा सकता है?
इतना ज़्यादा प्रभाव तो कोरोना से देखने को आँख में नहीं मिला है। लोगों की आंखों में लाली या थोड़ी सी चुभन गड़न तो हुई है, लेकिन वो बुखार की वजह से भी हो सकती है। और जहाँ तक है आंखों में सफाई का विशेष महत्व है। अगर घर में आप हैं या बाहर कहीं हैं तो जब भी आँख को छुएं या आँख को पोंछना हो तो हमेशा पहले साबुन से हाथ धो लेना चाहिए। हमेशा अपना ही रुमाल और तौलिया इस्तेमाल करना चाहिए, दूसरे का तौलिया, रुमाल या चश्मा नहीं प्रयोग करना चाहिए, उससे इन्फेक्शन लग सकता है।
और अगर कोई भी दवा डाल रहे हैं घर में दो तीन लोग तो सबकी दवाई अलग होनी चाहिए, क्योंकि एक ही दवा सब लोग प्रयोग करते हैं। तो अगर किसी की आंख में एक इन्फेक्शन है तो वो दूसरे की आंख में पहुंच सकता है। तो अगर हम सफाई पे ध्यान देंगे तो कोरोना से भी बचाव होगा और आंख में अगर कोई और इन्फेक्शन लगता है तो वो भी बचेगा।
डॉक्टर, आपने एक अभी साफ़ सफाई की बात की, तो उसमें एक और चीज़ मेरे अभी जहन में अभी जस्ट अभी एक आया कि लोगों का एक भ्रम है, एक ये चीज़ कहा जाता है कि अगर आपने जो दवाई डालने के लिए जो आपने ओपन करी है, जो खोल ली है, उसको एक महीने के अंदर ही, मतलब अगर अगर उसकी एक्सपायरी डेट भी नहीं है, लेकिन तब भी कहते हैं कि एक महीने के अंदर ही डाल लीजिए, जबकि उसकी एक्सपायरी डेट है नहीं, लेकिन खुल चुकी है तो बस एक महीना, और अगर बची भी है तो वो यूज़ नहीं करते हैं। क्या ऐसा है?
जी, देखिए, शीशी पे दो तरह की चीज़ें लिखी होती हैं। एक तो एक्सपायरी डेट लिखी होती है, इसका मतलब ये है कि ये दवा इतने समय के बाद जो है ये ख़राब हो जाएगी। दूसरा उस पर यह भी लिखा रहता है कि बॉटल को खुलने के बाद एक महीने के अंदर प्रयोग कर लें, ये भी लिखा रहता है उसमें, जिसको कि लोग पढ़ते नहीं हैं, वो थोड़ा महीन लिखा होता है। क्योंकि जो भी आँख की दवाइयाँ बनाई जाती हैं तो उनमें जो भी प्रिजर्वेटिव होते हैं, जैसे ही शीशी खुलती है वो हवा के संपर्क में आ जाती है दवा, और जब हवा के संपर्क में आ जाती है तो उसमें इन्फेक्शन पहुंचने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये समझा जाता है कि जो भी प्रिजर्वेटिव उसमें है वो उसको एक महीने तक ठीक रखेगा और एक महीने के बाद वो ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए जो भी शीशी आप खोलें उसमें खोलने के बाद उस पर तारीख डाल देनी चाहिए मार्कर पेन से कि इस तारीख को ये खोली है, और उसके एक महीने बाद उसको अगर नहीं भी इस्तेमाल हुई है तो फेंक देना चाहिए।
सर, मैं चाहूँगी कि आप हमारे Prime Tv के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
देखिए, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जब भी आपकी आंख में कोई भी दिक्कत हो तो कभी भी खुद उसका इलाज न करें या खाली ऐसे ही दवा की दुकान पे जाकर कोई दवा खरीद के ले आए, ऐसे उपचार न करें। जब भी कोई परेशानी आंख में हो, हमेशा नेत्र सर्जन की सलाह के बाद ही आंख में कोई भी दवा डालें।
जी, thank you so much sir.
जी।
आज के Prime TV show health Mantra में हमने बात की डॉक्टर एस के विश्नोई जी से, जो कि आई स्पेशलिस्ट हैं। इन्होंने आज हमें मोतियाबिंद से संबंधित बहुत अच्छी जानकारी दी है। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफ़ी काम आएंगी। तो अगले सेगमेंट पर हम फिर हाजिर होंगे एक नए डॉक्टर के साथ में, एक नए सेगमेंट के साथ में। तब तक आप देखते रहिए Prime Tv.